नमस्ते आप सब का वेलकम है सिम्रन की रसोई में दो दिन पहले मैं गरीन चिली सॉस घर पर बनाई थी अप मार्किट के इसमाल कर सकते पर घर पर भी ऐसे मार्किट वाला स्वाद बना था न तो आप मेरी भी ट्राइ कर सकते हैं मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी तो उसके मैं ने पराठे बनाए और यह इतने पाद के अनुसार नमक साथ ही साथ एक चौथाई चमच जीरा आधी चोटी चमच लाल मिश पाउडर उसके बाद देखे मैंने घर की बनाई ग्रीन चिली सॉस ले लिए आप मार्केट की भी ले सकते हैं यह मैंने डाल दिये एक कप जितनी और इसे हम अच्छे से मिक्स मैंने एक चमच तेल भी इसके अंदर डाल दिया था आप गी भी डाल सकते हैं अच्छे से आपको मिक्स करना है जितना हो सके इसी से ही आटा आपको गूंदना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जरूत के अनुसार आप पानी डाल सकते हैं यह बॉटल में ना मैंने करकर ही आपको पानी डालना है एक साथ पानी ना डाले और इस तरह से आटा गूंदने फिर थोड़ा सा तेल लगा कर आटे को अच्छे से मसल लेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं आटे को मैंने अच्छे से मसल लिया है अब इसे ढखकर हम 5-10 मिनिट के लिए रख करेंगे उसके बद थोड़ा सा आटा लेकर दोनों हाथ के बीच में से मसल लेंगे और इस लोई को हम चकले पर रखकर दोनों तरफ रखा गेहूं का आटा च्छड़कना है और इसे हमें बेन्हा है तो आप चाहे तो इसे बड़े पराठी भी बना सकते हैं और इसे छोटे मैंने यह पर तेल का इस्तमाल किया है थोड़ा थोड़ा में दोनों तरफ तेल लगाती जा रहे हैं और इसे आपको अच्छे से सेख लेना है अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजे अपने फ्रेंस और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें आज के लिए बस इतना ही थांकियो फॉर वाच्छाएंग